बिस्मिल्ला रह्माले रहीम असलाम अलेकुम आप्रिवान वल्कम टू सीमा ओफिश एविर कैसे हाम सारे प्यारे फ्रेंड्स को मीड करती हूं बलकुल खैले से हूंगे करेंद्स अज हम बनाने जारे हैं, बहुत बहुत ही मेघ्स Walk घंजडारे लियुम, मुह्य सूर्दय गटेंथ बनती है से उसस्लेंस हमारे जानें बहुत हैं करें मुह मेघ्सFrankल के प्रेड़े, फ्रेच्वस स्वारण के हमुः मुह सूर्दय तो और उस तेल में हमने इस प्यास को इतना फ्राय करना है कि प्यास ट्रांस्कूलन्ट हो जाए या तोड़ा सा सौ।फ्ट हो जाए तो प्यास की लशेंच होते है रहाँ पर हमने शामल करना है यहां यानधा जिसन शी expressed हैजा, SUSP, पेस्ट कि जो टमार्टर है तो थोड़ा Southwest हो जाए तमार्टर के सोफ होते ही हम ने यहाँ पर शामिल करना है तकरीवन दो से तीन हरी मर्चें उसकी चौ। चॉप rebel की हुई और उसमSO भी हमने स्थोड़ा सब्हून लेना है हरी मर्चों दूनते ही यहाँ पर रहमने due कीछ से नहीं अन्हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर करें वन टीस्पून हल्दी पाउडर कि गरम मसाला पाउ रफ टीस्पून जीडत पाउडर 5 टीस्पून ही töर धन्या पाउडर वन टीस्पून और इसको अच्छी तरह से सारे मसालजात को मिला के और इसको भूल लेना है बहुत अच्छी तरीके से इतना भूलेंगे इतना भूलेंगे के जो तेल है वो थोड़ा उपर को आ जाए साथ ही शामल करेंगे हाफ कप पानी और फिर थोड़ा से इसको भूल लेंगे मसाले को ताकि मसाले का कच्चापन खत्म हो जाए साथ ही शामल करेंगे टू टेबल स्पून भर के इमली का पल्प, इमली का पेस्ट तो जनाब ये की है इस मज़ेदार डाल की चट पटी डाल की साथ ही शामल करेंगे नमक वन टी सपून और टू टेस अपने हिसाब के मताबग अपने जाएके के हिसाब के मताबग आप शामल कर सकते हैं मैंने मूnous मसूर की डाल ली है जिसको मैंने अच्छी तरीके से धूल ये है वाश्ट कर लिया है और इसको दो घंटे के लिए मैंने भिगो दिया था अब वो डाल जो है पासो ग्राम डाल हमने शामल कर लेना है मसाले के साथ और इसको अच्छी तरीके से मसाले के साथ पास से साथ मिन तक भूल लेंगे इस डाल को और पिर साथ शामल करेंगे देर्ट गलास पानी और इसको अच्छी तरीके से एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे और एक बॉयल आने का वेट करेंगे जैसे ही आपको बॉयल नजर आ जाए तो हमने यहां पर ढख कर तक्रीबन 35-40 मिनट तक दाल को हल की आच पे मीडिया माच में मतलब के पकने के लिए छोड़ देना है कि दाल अच्छी तरह से गल जाए बहुत ही मज़दार यह दाल बनने वाली है तो फ्रेंड्स हमने तकरीबन 35-40 बात चेक किया है तो काफी हद तक दाल गल चुकी है और पानी भी थोड़ा रिडियूस हो गया है गाहरी अगर आपको दाल चाहिए तो यह आपके उप़र है कि आप कितना पानी इसमें शामल करते हैं अगर आपको कम लगे तो आप शामिल कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा मोटी डाल चाहिए तो आप इसी में ही इसको घोट लें यहाँ पर हमने कसूरी मेती शामिल किया है वन टीस्पून क्रेश करके और साथ ही आपके पास हैंड मेशर या फिर एलेक्ट्रिक बीटर या जो भी है आप उसकी मदद से डाल को घोट लें बीट कर लें अची तरह से डाल को जो है वो मेश कर लें तो मैने यहाँ लकडी के घोटनी के मदद से यहाँ पर मैने इसको डाल को मेश कर लिया है आप देख सकते हैं यहां पर फ्रेंच तो अब हम इसका मज़दार सा तड़का तैयार कर लेते हैं जब तक तो दूसरे एक पैन में हमने हाफ कप ओईल लिया है साथ ही मैंने यहां पर लिया है एक छोटी प्याज जिसको मैंने स्लाइसिस कर लिया है एक वन अना हाफ टी स्पून के करीब या वन टिबल स्पून के करीब साब जीरा पास से साथ लाल साबित मिर्चे हैं यहां से तीन से चार मैंने जो है वो कलोवज लिया है गारलिक के उनको मैंने काट लिया है बारी बारी और नहां पर मैंने जो है करीवता सबसे पहले प्याज और लसन और साबित लाल मर्चे हम एड़ कर लेंगे और थोड़ा सा इसको फ्राइ कर लेंगे कि प्याज का कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाए प्याज की कलर चेंज होते ही हम ने यह शामल करना है जीरा और कड़ी बता तो मज़दार बहुत ही कर लेते हैं दाल के अंदर इसे शामल करते ही आपने उपर से ढखकन जो है वो कवर कर देना है कवर को आप लगा देना है ताकि सारस का अरूमा जो है वो डाल में शामल हो जाए तो यह हम हटा लेते हैं माशाललह बहुत ही मज़दार फ्रेंड्स खुश्बू आ रही है इस व तो यहान पर हम के दाल प्राव से लियाव तो इस दिहा हन मनता बचाए चापा ले? दाल फ्रेंट्स जहां पर हम थोड़ा सा जो है इसको गानिश कर देते हैं फ्रेश क्रॉरियंडर मतलब के ताज़ा हरधनिय के पतों के साथ तो ये रेडी टू सर्फ है माशालला माशालला मज़दार बहुत ही चटपटी जाइके दाल जो है वो तयार है तो फ्रेंट्स आप बहुत ही मज़दार इसी रेसिपी से बनाएगा गैरंटेड जो खाएगा अपने उंगलिया चाटते रह जाएगा बहुत ही मज़दार और आपकी तारिफ के बिना नहीं रह पाएगा यकीन माने बहुत ही मज़दार दाल है जरू ट्राइ कीजएगा अपना बहुत सारा ख झाल झाल